नमस्कार, ये सवाल है, देख लीजिए, चार आरे बराबर कितना फुट होगा, और दूसरा सवाल एक एकड़ बराबर कितना कनाल होता है, तीसरा सवाल दो डिसमिल बराबर कितना लंबाई चौड़ाई, चौथा सवाल है fifty nine into fifty three feet है, यानी कि उनसठ गुणे तिरपन फीट है, तो कितना बिस्वा होगा। इसी तरह पांचवा सवाल है जीरो दशमलव seven five four five hectare बराबर कितना एकड़ और कितना डिसमिल होगा, एक रकबा कितना होता है, ये सवाल है। पहला सवाल को देख लेते हैं हम लोग, चार आरे बराबर कितना फुट होता है, पहला सवाल। तो एक आरा लिख लीजिए, एक आरा, आरी या आरा, एक आरा बराबर होता है सौ वर्ग मीटर, सौ वर्ग मीटर, वर्ग मीटर, सौ वर्ग मीटर होता है। एक आरी बराबर कर दीजिए, और चार आरी बराबर होगा चार सौ वर्ग मीटर, वर्ग मीटर इतना होता है चार आरी बराबर। अब कितना फुट पूछा गया है, तो हम जानते हैं एक वर्ग मीटर बराबर, लिख लीजिए, एक वर्ग मीटर बराबर दस दशमलव सात छः वर्ग फुट होता है, वर्ग फुट होता है। अब 400 गुणा कर दीजिए, 400 वर्ग मीटर है, इसे दस दशमलव सात छः से गुणा कर दीजिए, बराबर होगा ये, कैलकुलेट कर लीजिए गुणा करके, तो चार हजार तीन सौ चार वर्ग फुट होगा, इतना वर्ग फुट होगा चार आरी बराबर। ठीक, अब दूसरा सवाल देख लीजिए, सेकंड अगला सवाल, एक एकड़ बराबर कितना कनाल होता है, इसको देख लीजिए। इसको हम जानते हैं बीस मारला, बीस मारला बराबर एक कनाल होता है, एक कनाल, बीस मारला बराबर एक कनाल होता है, तो एक मारला, एक मारला बराबर दो सौ बहत्तर दशमलव दो पाँच वर्ग फुट होता है, वर्ग फुट। यहाँ पाँच दशमलव पाँच फीट का क्रम है, ये एक क्रम बराबर इतना लंबाई का है। तो एक मारला बराबर दो सौ बहत्तर दशमलव दो पाँच वर्ग फुट है, तो इसको बीस से गुणा कर दीजिए, बीस मारला बराबर एक कनाल होता है, तो बराबर होगा ये पाँच हजार चार सौ पैंतालीस वर्ग फुट, वर्ग फुट हुआ एक कनाल बराबर। पूछा क्या गया है कि एक एकड़ में कितना कनाल होगा? तो एक एकड़ बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फुट होता है। इसको आप भाग कर दीजिए पाँच हजार चार सौ पैंतालीस से, तो बराबर आठ कनाल होगा। एक एकड़ बराबर कितना? आठ कनाल। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। अब अगला सवाल देख लीजिए। अगला सवाल, दो डिसमिल का लंबाई चौड़ाई कितना होगा? दो डिसमिल, तो दो डिसमिल बराबर होता है, दो डिसमिल बराबर आठ सौ इकहत्तर, आठ सौ इकहत्तर दशमलव दो वर्ग फुट होगा, वर्ग फुट होगा। ये देख लीजिए। और ये लंबाई चौड़ाई जानना चाहेंगे तो देख लीजिए, इसका लंबाई चौड़ाई इतना होगा। ये देखिए, पचपन फुट लंबाई कर दीजिए तो इसका चौड़ाई होगा पंद्रह दशमलव आठ चार फुट होगा, इतना। इस प्रकार से ये दो डिसमिल का प्लॉट है। ये देख लीजिए, इस प्रकार से बहुत ही आसानी से जान सकते हैं। अगला सवाल है ये उनचास दशमलव, सॉरी तीसरा सवाल यानी कि उनसठ गुणे तिरपन फीट है, इतना लंबाई चौड़ाई का है, उनसठ फीट लंबाई और तिरपन फीट चौड़ाई का है। तो इसको गुणा कर दीजिए तो बराबर होगा, ये कैलकुलेट कर लीजिए, ये तीन हजार एक सौ सत्ताईस वर्ग फुट होता है, वर्ग फुट इतना। अब कितना बिस्वा जानने के लिए एक बिस्वा बराबर स्टैंडर्ड बिस्वा तेरह सौ इकसठ दशमलव दो पाँच वर्ग फुट होता है एक बिस्वा बराबर, तो बराबर होगा ये दो दशमलव दो नौ बिस्वा होगा। ये है इतना बिस्वा का प्लॉट है आपका, लगभग सवा दो बिस्वा। अब चौ चौथा सवाल देख लीजिए। चौथा सवाल, ये चौथा सवाल था। अब हम लोग जानेंगे, ये पांचवा सवाल को जानेंगे। पांचवा सवाल, ये नंबर इसमें ये देखिए, ये दूसरा है, तीसरा है, चौथा है और ये पांचवा है, ठीक। तो पांचवा सवाल देख लीजिए, जीरो दशमलव सेवन फोर फाइव हेक्टेयर, इतना हेक्टेयर बराबर कितना एकड़ कितना डिसमिल, तो इसको आप जीरो दशमलव फोर जीरो जीरो से भाग कर दीजिए, एकड़ निकल आएगा, बराबर होगा ये भाग करने पर एक दशमलव आठ छः एकड़ होगा, इतना एकड़ होगा। और डिसमिल जानना है तो जीरो दशमलव सेवन फोर फाइव इसको भाग कर दीजिए जीरो दशमलव जीरो जीरो फोर से, तो बराबर एक सौ छियासी दशमलव दो पाँच डिसमिल होगा। इतना डिसमिल का प्लॉट है आपका। इस प्रकार बहुत ही आसानी से जान सकते हैं। और अब हम आखिरी सवाल देखेंगे कि एक रकबा बराबर कितना होता है, इसको देख लीजिए। एक रकबा बराबर कितना होता है, तो यहाँ रकबा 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 बराबर क्षेत्रफल होता है, इसका मतलब क्षेत्रफल होता है, रकबा मीन्स क्षेत्रफल होता है। तो यहाँ पर रकबा हेक्टेयर में है, तो एक हेक्टेयर कितना बड़ा प्लाट होगा इसको पूछा गया है, इसी को बता देता हूँ, शायद देख लीजिए। ये छठवां सवाल है। एक हेक्टेयर का जानते हैं आप, इतना लंबाई चौड़ाई होगा, देख लीजिए इतना बड़ा प्लाट होगा। ये पाँच जरीब, गंटरी जरीब से पाँच जरीब लंबाई और पाँच जरीब चौड़ाई होगा। एक हेक्टेयर बराबर एक लाख आठ हजार नौ सौ वर्ग फुट होता है, वर्ग फुट। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से जान सकते हैं। अच्छा लगे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए।